Hello friend, good morning to everyone. इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ के लिए, नाइन्थ बायोलॉजी के लिए मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, पैरेन्काइमा वगैरह के बारे में पढ़ा था। पैरेन्काइमा जो था वो सिंपल परमानेंट टिश्यू के अंतर्गत आता था। अब सिंपल परमानेंट टिश्यू के दूसरे टाइप कोलेनकाइमा का स्टडी करेंगे। <clears throat> Collenchyma जो है इस यह दो वर्डों से मिलकर के बना है। इसमें पहला वर्ड है कोला, है ना, ये जो है वो बताता है ग्लू। ग्लू का मतलब स्टिक, माने चिपकने वाला। तो कोलेनकाइमा जो है यह भी पैरेन्काइमा की तरह लिविंग सेल से मिलकर के बना होता है। इसके सेल्स जो होते हैं वो इलोंगेटेड, लंबे होते हैं, थोड़ा मोटे होते हैं। कहाँ पर? तो कॉर्नर पर। इनके कॉर्नर पर आप क्या देखेंगे, सेलुलोज का डिपोजिशन होता है। सेल के लास्ट कॉर्नर पर क्या है, सेलुलोज का डिपोजिशन हो जाता है, ठीक है। और दो सेल के बीच में किसी भी तरह का इंटरसेलुलर स्पेस जो होता है वो एब्सेंट होता है। इंटरसेलुलर स्पेस जो होता है एब्सेंट होता है। डायग्राम को देखिए, कोलेनकाइमा के डायग्राम को आप देख रहे हैं स्पष्ट रूप से कि इसका कॉर्नर जो होता है थिक हो जाता है। क्यों हो जाता है? तो इसके कॉर्नर पर डिपोजिशन हो जाता है सेलुलोज का। यहाँ भी देखिए इस तरह से कॉर्नर पर सेलुलोज का डिपोजिशन हो गया है। आगे देखें कि कोलेनकाइमा का फंक्शन क्या है। प्लांट में पाया जाने वाला टिश्यू है ये, और यह मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है प्लांट के डिफरेंट ऑर्गन को। कहाँ मिलेगा? तो जैसे ही हम लोग प्लांट में इंटर करते हैं तो हम जानते हैं कि टिश्यू के बाद प्लांट जो है वो लेयर का फॉर्मेशन करता है। कई सारे लेयर्स है, उसमें से एक लेयर्स जो है आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव लेयर, उसको एपिडर्मिस कहा जाता है। एपिडर्मिस के जस्ट नीचे स्टेम के हिस्से में, डाइकोटिलेडन स्टेम में यह पाया जाता है। इसके अलावा ये क्या करता है, लीफ के स्टॉल्क में, जिससे लीफ जुड़ा हुआ रहता है, ये वाला स्ट्रक्चर, ये लीफ का स्टॉल्क है, तो ये वाला स्ट्रक्चर के साथ ये जुड़ा होता है, इसमें पाया जाता है। यह लीफ को, स्टेम को जहां पर भी ये रहेगा वहां पर प्लांट को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, टूटने से बचाता है, सपोर्ट देता है, सुरक्षा देता है। और प्लांट के डिफरेंट ऑर्गन को एक खासियत है कि ये रूट में जो होता है वो एब्सेंट होता है, रूट में ये पाया नहीं जाता है, ठीक है। ये कोलेनकाइमा था। उसके बाद है प्लांट का अगला टिश्यू जिसको कहते हैं स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा जो होता है वो डेड सेल से मिलकर के बना होता है। प्रोटोप्लाज्म इसमें एब्सेंट होता है। सेल वॉल जो होता है वो पूरा सेल वॉल इसका थिक हो जाता है, क्योंकि पूरे सेल वॉल के ऊपर एक वैक्सी कोटिन लिग्निन का डिपोजिशन हो जाता है। लिग्निन के वजह से इस तरह के सेल वाल को लिग्निफाइड सेल वाल कहते हैं। लिग्निन ऐसा सबस्टांस है जो किसी भी तरह के ट्रांसपोर्टेशन को रोक देता है, सेल को डेड बना देता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो न्यूट्रिएंट्स नहीं जाएगा, गैसियस एक्सचेंज नहीं होगा, फूड का एक्सचेंज नहीं होगा। इस तरह के सेल में इंटरसेलुलर स्पेस अब्सेंट होते हैं। ये सेल आपस में काफी टाइटली पैक्ड होते हैं, बहुत नजदीक नजदीक से ये जुड़े होते हैं और क्या करते हैं, प्लांट को ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, लचीलापन प्रोवाइड करते हैं। कहाँ मिलेगा प्लांट में? तो स्टेम में पाया जाता है, जहां पर भी रिजिडनेस होगा। Vein of leaves, vein of leaves, ये देखिए लीफ का ये वाला हिस्सा जो है मिडरिब है और ये जो है वेन है, इससे और पतला पतला जो निकल रहा है वो वेनलेट है। तो ये वेन ऑफ लीव्स में पाया जाता है, सीड को सीड में पाया जाता है, सीड को हार्डनेस, हार्डनिंग देता है, कठोर बनाता है। और नट्स में या कोकोनट को आप छीलते हैं, कोकोनट के हस्क में, छाल जो कहते हैं कोकोनट के फल के ऊपर जो रहता है, जितना सारा फाइबर देने वाला प्लांट है, जैसे कि जूट हो गया, फ्लैक्स हो गया, हेम्प है, कॉटन है, वो सब में ये बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। यह जो होता है स्क्लेरेन्काइमा दो तरह का होता है, एक को फाइबर्स कहते हैं, दूसरे को स्केलराइट्स कहते हैं। डायग्राम देखिए दोनों का कैसा होता है। तो ये फाइबर्स को देखिए, फाइबर्स जो है इसका लास्ट एंड या स्टार्ट एंड कैसा है, टैपरिंग है, नुकीला होता है, ठीक है। उसके बाद जगह जगह पर इसमें क्या दिख रहे हैं, गड्ढे दिखाई दे रहा है, पिट्स दिखाई देख रहे दे रहा है। उसके बाद दीवार के ऊपर तो आप जान ही गए हैं कि इसके सेल वाल के ऊपर क्या पाया जाएगा, लिग्निन पाया जाएगा, इसलिए डेड होगा, किसी भी तरह के ट्रांसपोर्टेशन को ये नहीं कर सकता। तो पिट्स वगैरह जो है ट्रांसपोर्टेशन करेंगे। इसी तरह से देखें यहाँ पर भी बनाया गया है, लास्ट एंड जो है वो टैपरिंग बनाया गया है, है ना। उसके बाद इसके दूसरे पार्ट स्केलराइट्स को देखिए, स्केलराइट्स में क्या देखते हैं, ध्यान से देखें। स्केलराइट्स में बीच वाला हिस्सा को ल्यूमेन कहते हैं, चारों तरफ लिग्निफाइड सेल वाल है और ये जो है पिट्स है इसका, है ना, ये जो है पिट्स दिखाई दे रहा है, गड्ढा यहाँ से पिट्स है। यह स्ट्रक्चर आपने देखा स्केलराइट्स का, स्क्लेरेन्काइमा का। अब फाइबर्स के बारे में जाने, फाइबर्स कैसा दिख रहा है आपको, लंबा दिख रहा है, नैरो दिख रहा है, पतला थिक दिख रहा है, मोटा दिख रहा है, है ना। लिग्निफाइड सेल वाल को रखता है और इसका बोथ एंड जो होता है ट्रैपरिंग, टैपरिंग नुकीला होता है। स्केलराइट्स जो होते हैं इसको गर्ट या स्टोन सेल भी कहा जाता है। इरेगुलर शेप पर रखते हैं ये, ये डेवलप होते हैं प्लांट के कॉर्टेक्स से, पिथ से, phloem से, हार्ड सीड में पाए जाते हैं ये, है ना। नेचर इनका कैसा होगा, डेड पहले ही बता चुके हैं कि यह कैसे नेचर का होगा, तो डेड नेचर का होगा।
अब जरा एक डायग्राम यहाँ बनाए हैं कोकोनट का, है ना। कोकोनट को देखें कि किसी भी फ्रूट्स के अंदर क्या सारे पार्ट्स हो सकते हैं, फ्रूट्स के पार्ट भी बस समझ सकते हैं आप यहाँ से। तो किसी भी फ्रूट्स में तीन पार्ट होते हैं, एपिकार्प, मीजोकार्प और इंडोकार्प। बाहर वाला छिलका जो आपका नारियल का दिख रहा है वो एपिकार्प कहलाता है, बीच वाला हस्क वाला है ना जिसमें फाइबर्स पाए जाते हैं वो मीजोकार्प कहलाता है, अंदर वाला कठोर हिस्सा जिसको हम लोग फोड़ के अंदर वाला को खाते हैं वो इंडोकार्प कहलाता है। और उसके बीच में है ना गोल जैसा स्ट्रक्चर बनता है या काफी छोटा रहता है, धीरे धीरे करके ये बनता है। जब जर्मिनेशन का समय आता है तब उसको कहते हैं एम्ब्रियो। ठीक है, ये हम लोगों ने देखा। जब प्लांट के टिश्यू को हम लोग पढ़ेंगे, टिश्यू के बाद प्लांट के सतह में जो है वो ऑर्गन तो नहीं पाए जाते हैं, लेकिन ये टिश्यू अरेंज होकर के लेयर्स का फॉर्मेशन करते हैं। जैसे एक यहाँ पर दिखाया गया है सनफ्लावर के स्टेम का टीएस कटिंग है। टीएस कटिंग का मतलब होता है ट्रांसवर्स सेक्शन। तो ट्रांसवर्स सेक्शन में हम लोग देखते हैं कि एपिडर्मिस ये ऊपर वाला कवर है, आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव लेयर कहलाता है। उसके बाद का लेयर हाइपोडर्मिस कहलाता है। फिर कॉर्टेक्स होता है, कॉर्टेक्स में ही इंडोडर्मिस है। जहां तहां पर स्कैटर्ड कॉर्टेक्स के रीजन में ही स्कैटर्ड होते हैं phloem और xylem, है ना। और फिर क्या है, पेरिसाइकल, बीच वाला हिस्सा पहुंचने से पहले के हिस्से को पेरिसाइकल कहते हैं। कैम्बियम, कैम्बियम का प्रेजेंस जो है प्लांट में सेकेंडरी ग्रोथ करवाता है। सेकेंडरी ग्रोथ का मतलब हुआ प्लांट के स्टेम के थिकनेस में बढ़ोतरी होगी, प्लांट का स्टेम जो है वो मोटा होगा। उसके बाद आप देखिए xylem को दिखाया गया है, सेंट्रल हिस्सा, इसके बाद से फिर से वही सारा लेयर शुरू हो जाएगा तो वो पिथ कहलाता है। ये हम लोग एक टीएस सेक्शन देखे स्टेम का, ठीक है। आगे देखें कि प्लांट में इसी एपिडर्मिस के बारे में व्याख्या है और कॉर्टेक्स के बारे में व्याख्या। एपिडर्मिस जो हो गया वो प्लांट का क्या हो गया, आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव लेयर कहलाता है ये। यह जो है वो हर जगह पाया जाएगा, चाहे प्लांट का लीव्स हो, फ्लावर हो, स्टेम हो, रूट हो, है ना, सब में ये पाया जाता है। यह सिंगल सेल लेयर से बना होता है और एपिडर्मिस के ऊपर जैसे कि लीफ में आपका पाया जाएगा, स्टेम के एपिडर्मिस के ऊपर जो है एक वैक्सी कोटिंग होता है क्यूटिकल का, है ना, और यह एब्सेंट रहेगा कहाँ, रूट में ये नहीं पाया जाता। वैक्सी कोटिंग क्या है, पानी को सरफेस पर टिकने नहीं देता। देखते हैं कि लीफ के पत्ती वगैरह पत्ती वगैरह पर पानी जमा नहीं होता, डालते हैं तो फिसल जाता है। तो यह वैक्सी कोटिंग क्यूटिकल के वजह से होता है। साथ में यह क्यूटिकल्स जो है प्लांट में वाटर लॉस को रोकता है, इसको वाटर प्रूफ बनाए रखता है, है ना। ये सब फंक्शन है हमारा क्यूटिकल का जो एपिडर्मिस के ऊपर पाया जाता है। ये आता कहाँ से है, तो प्लांट के एपिडर्मल सेल ही इस वैक्सी सबस्टांस का सिक्रीशन करते हैं। उस वैक्सी सबस्टांस को क्यूटीन कहा जाता है। अब अंदर चले, कॉर्क, है ना, कॉर्क क्या है, तो कॉर्क जो है, कॉर्क जो है वो एपिडर्मिस के नीचे का हिस्सा है। इसमें क्या होता है कि एपिडर्मिस ही मॉडिफाइड हो जाते हैं, उसी में डिफरेंशिएशन होता है। डिफरेंशिएशन के बाद कॉर्क का निर्माण होता है, है ना। कॉर्क जो है वो प्लांट को सेकेंडरी ग्रोथ करवाता है धीरे धीरे, यही कॉर्क जो है कैम्बियम में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। और फिर कॉर्क ही आगे चल करके अगर डेड हो जाता है तो वो बार्क का फॉर्मेशन करता है, जिसको छाल कहते हैं, ठीक है। इसमें कॉर्क में भी सिंगल तरह के सेल्स पाए जाते हैं। देखिए कि कॉर्क कैम्बियम जो है वो रेक्टेंगुलर हो सकता है, प्रोटोप्लास्ट इसका वैक्यूलेटेड होगा, यानी कि प्रोटोप्लाज्म में वैक्यूल ज़्यादा बड़ा होता है। इसमें टैनिन्स पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। क्लोरोप्लास्ट के प्रेजेंस की वजह से फोटोसिंथेसिस कर सकता है। यह हमेशा नए नए सेल को देते रहता है। कॉर्क जो है, कॉर्क कैम्बियम जो है वो दोनों साइड में नए नए सेल को, मान लेते हैं कि ये कॉर्क का हिस्सा है तो इसके ऊपर वाला साइड में भी नया नया सेल बनेगा और निचला साइड में भी जो होगा वो नया नया सेल बनेगा, ठीक है, बोथ साइड में, आउटर और इनर। कह रहा है कि आउटर साइड वाला जो बनेगा वह कॉर्क फेलम के नाम से जाना जाएगा। इनर साइड में जो बनेगा, नीचे की ओर जो बन रहा है वो जो है सेकेंडरी कॉर्टेक्स या फेलोडर्म कहलाएगा। ये सेल धीरे धीरे जो होते हैं लेयर बढ़ाते चले जाते हैं, है ना, बढ़ाते चले जाते हैं। फिर क्या होता है, इनके ऊपर लिग्निन और सुबेरिन का डिपोजिशन हो जाता है। इनके ऊपर क्या हो जाएगा, लिग्निन और सुबेरिन जैसे सबस्टांस का डिपोजिशन। सुबेरिन भी एक वैक्सी कोटिंग है, जैसे कि आप देखें कि यहाँ जब बना था तो अब क्या होगा, नया सेल बना है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नया सेल के बाद वैक्सी कोटिंग हो जाएगा एक लेयर में, और इतना दूर का हिस्सा जो हो जाएगा डेड हो जाएगा, और यही ऊपर वाला हिस्सा जैसे बनते जाएंगे ऊपर ऊपर की ओर निकलते जाएंगे, तो ऊपर वाला हिस्सा जो होता है कि बीच में क्या आ जाएगा, सुबेरिन का डिपोजिशन हो जाएगा, जिसके वजह से वो इम्परमिएबल हो जाता है। सुबेरिन किसी चीज़ को ना पानी को, ना न्यूट्रिएंट को और ना ही गैस को आने जाने देता है, इसलिए ऊपर वाला हिस्सा का जो सेल था वो न्यूट्रिएंट को गेन नहीं कर पाता है और इसलिए वो डेड हो जाता है और छाल का फॉर्मेशन करता है। कॉर्क क्या करेगा, ऊपर का हिस्सा है ये, तो छाल जो है वो क्या करता है, प्रिवेंट करता है वाटर लॉस को, वाटर को पौधे से निकलने से रोकता है, मैकेनिकल इंजरी को बचाता है, छोटा मोटा चोट उसके ऊपर प्रभाव नहीं डाल सकता है। इसके अलावा वो क्या करता है, प्लांट को हार्डनेस प्रोवाइड करता है, है ना, ये सारा सुरक्षात्मक काम करता है कॉर्क। अब देखें कि प्लांट के नए नए सेल्स जो होते हैं, हर एक प्लांट के ऊपर अपर मोस्ट हिस्सा का जो सेल है वो क्या कहलाता है, एपिडर्मिस कहलाता है। तो एपिडर्मिस कंटिन्यूअस नहीं होते हैं, एपिडर्मिस के सेल्स बीच बीच में गैप बनाते हैं और इस गैप्स के कारण क्या होता है, एक होल जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है और इसी होल्स को स्टोमाटा कहते हैं। हम जानते हैं स्टोमाटा प्लांट के लिए क्या है, साइट ऑफ गैसियस एक्सचेंज है, लीफ के ऊपर यह पाया जाता है, है ना।
और क्या है, स्टेम के ऊपर अगर मिलेगा यह होल्स तो इसको लेंटिसल कहा जाएगा। तो स्टोमाटा को हम लोग देख रहे हैं, तो स्टोमाटा का स्ट्रक्चर देखें सबसे पहले इस तरह से ये होल्स है, बहुत संख्या में पाए जाते हैं और यह गैसियस एक्सचेंज का काम करते हैं। तो सबसे किनारे वाला जो आपको सेल दिखाई दे रहा है इसको सब्सिडरी सेल कहा जाता है। सबसे किनारे वाले सेल को सब्सिडरी सेल, उसके बाद वाले सेल को देखिए ये वाला गार्ड सेल है और बीच वाला हिस्सा जो है स्टोमाटल अपर्चर है, वही हिस्सा गैसियस एक्सचेंज को कंटिन्यू करने का काम करेगा। तो स्टोमाटा का फंक्शन आपसे पूछा गया तो हमने बताया गैसियस एक्सचेंज करेगा। क्या करेगा? अगर फोटोसिंथेसिस जिस समय हो रहा है उस समय वो CO2 को अंदर खींचेगा और O2 को बाहर निकालेगा। रात्रि के समय ये क्या करेगा? प्लांट रेस्पिरेशन करता है तो O2 को अंदर लेगा और CO2 को रिलीज करेगा। जब पौधे को एक्सेस गर्मी का सामना करना पड़ेगा, धूप में खड़ा है, उस समय क्या करेगा? अपने आप को गर्मी से बचाने के लिए वो अपने अंदर के पानी को वाटर वेपर के रूप में कन्वर्ट कर देगा और इसी होल से स्टोमाटा से वो पानी बाहर निकलेगा। ठीक है, अभी तक हमने सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में पढ़ा था। अब हम लोग प्लांट के दूसरे टिश्यू कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू के बारे में पढ़ते हैं। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू जो होते हैं एक से ज्यादा तरह के सेल से बने होते हैं। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू प्लांट में दो ही हैं, xylem और phloem. xylem और phloem को क्या कहा जाता है? भास्कुलर बंडल कहा जाता है, भास्कुलर टिश्यू कहा जाता है, कंडक्टिंग टिश्यू कहा जाता है, क्योंकि ये टिश्यू जो होते हैं वो प्लांट के अंदर ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं, चाहे फूड का हो या वाटर और मिनरल का हो। सभी सेल मिलकर के यहाँ पर जितने सारे सेल्स पाए जाते हैं, अलग अलग सेल से मिलकर बनेंगे कॉम्प्लेक्स टिश्यू, तो वो सब मिलकर के एक पार्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म करेंगे। अब xylem को डिटेल में पढ़ना है तो xylem देखिए, xylem किस तरह का टिश्यू माना जाता है? xylem को डेड टिश्यू कहा जाता है। xylem को डेड टिश्यू क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें देखिए सेल को पहले देखें तो इसमें सेल जो है ट्रैकियाड्स है, वेसेल्स है, xylem पैरेन्काइमा है, xylem स्क्लेरेन्काइमा या फाइबर, चार तरह के सेल से, चार तरह के एलिमेंट से हमारा xylem बना हुआ होता है। तो यहाँ पर ट्रैकियाड्स वेसेल्स भी डेड हैं, xylem स्क्लेरेन्काइमा या फाइबर भी डेड है, ओनली xylem parenchyma alive है। तो तीन तरह के टिश्यू सेल्स जो है यहाँ डेड है, इस वजह से इस टिश्यू को डेड टिश्यू कहा जाता है। इस टिश्यू का काम है वास्कुलर यानी कि ट्रांसपोर्टेशन का काम करना, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना। ठीक है, तो अब बात तो उठती है कि ट्रैकियाड्स, वेसेल्स और स्क्लेरेन्काइमा डेड क्यों हो गए? क्योंकि इनके सेल वॉल के ऊपर लिग्निन का डिपोजिशन हो गया, जिससे ट्रांसपोर्टेशन बाधित हो गया। अब एक एक के स्ट्रक्चर के बारे में देखें। पहला ट्रैकियाड्स है। ट्रैकियाड्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं? लंबे होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं। अंतिम हिस्सा इसका न्यूक्लियस क्या कहता है, टैपरिंग होता है। डायग्राम देखें ट्रैकियाड्स का, है ना। ट्रैकियाड्स का डायग्राम में आप क्या देख रहे हैं कि यह इलोंगेटेड लंबा है, सेल वॉल के ऊपर जो है लिग्निन का डिपोजिशन हो चुका है। और क्या है, तो इसमें गड्ढा दिखाई दे रहा है, ढेर सारा गड्ढा। ये तो लिग्निन का जमाव हो गया। हम जानते हैं कि xylem ट्रांसपोर्टेशन का काम करेगा वाटर का, तो इसके ऊपर अगर लिग्निन जमा है तो ट्रांसपोर्टेशन कैसे करेगा? ये पिट्स के हो के रास्ते से होकर के पानी ट्रांसपोर्ट होंगे, ठीक है। एक ये ऐसे अरेंज होता है, इसके बाद दूसरा, दूसरा के बाद तीसरा, इस तरह से, है ना। यहाँ पर एक है, फिर एक है, फिर एक है, इस तरह से अरेंज होता है, ठीक है। ट्रैकियार्ड्स को हम लोगों ने देखा, इसका इंड जो देख रहे हैं वो क्लोज है, ओपन नहीं है, तो नीचे से जाने की पानी की संभावना नहीं है, ये किनारे से वाटर जो है इधर से उधर जाएगा, ठीक है। तो एक सेल से दूसरे सेल में पानी किसके द्वारा जाएगा? इन पिट्स के द्वारा जाएगा। वेसेल्स को देखें, वेसेल्स का डायग्राम देख रहे हैं आप, है ना। लास्ट एंड जो देख रहे हैं वो खुला हुआ है, लिग्निफाइड सेल वाल इस पर भी पाया जाता है। ये कैसा है? तो लंबा ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, ठीक है। उसके बाद क्या है, फॉर्म ढेर सारे सेल से मिलकर के बनेगा और सारा सेल एक के बाद दूसरा फिर तीसरा, इस तरह से जुड़े हुए होंगे, एंड टू एंड एक दूसरे से जुड़े होंगे और एक कंटिन्यूअस चैनल का फॉर्मेशन करेंगे और इन्हीं के बीच से होकर के पानी जो है गुजरेगा, है ना। कैपिलरी लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं। सारा प्लांट में जो है वो वेसल्स प्रेजेंट नहीं होता है, है ना। कुछ ट्रैकियार्ड्स सिर्फ प्रेजेंट होता है, बहुत सारे प्लांट ऐसे हैं जिसमें वेसल्स प्रेजेंट नहीं होता है। तो हम देख रहे हैं कि ये दो मेन टिश्यू है xylem का जो ट्रांसपोर्टेशन का काम करेगा। अब देखें xylem पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा के बारे में जानते हैं, फूड स्टोरेज करने का काम करता है, तो हर जगह अपने फंक्शन को ये परफॉर्म करेगा। यहाँ पर भी फूड को स्टोर करेगा। इसके अलावा अगल बगल वाले सेल को प्लाटर का ट्रांसपोर्टेशन कराएगा। जैसे मान लेते हैं ये आपका स्टेम है, इतना मोटा स्टेम है, यहाँ पर xylem है, तो यहाँ वाले सेल को भी तो वाटर चाहिए, तो लैटरल कंडक्शन का काम कौन करेगा? इधर से इधर पानी को इस साइड से यहाँ से इधर और इधर से इधर पानी को ले जाने का काम जो है वो कौन करता है? जाय पैरेन्काइमा करता है। स्क्लेरेन्काइमा फाइबर्स होते हैं, डेड नेचर के हैं ये, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, उसके अलावा सपोर्टिव इन नेचर होते हैं, है ना, सहायता करते हैं काम में। यही डेड होते हैं, बाकी उधर तो अलाइव था वो, ये सॉरी ये वो भी डेड था, एक पैरेन्काइमा ही एक अलाइव है। उसके बाद है ये लिग्निफाइड होता है, लिग्निन का डिपोजिशन होता है और मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है प्लांट को, मैकेनिकल सपोर्ट करता है, प्लांट को इंजरी से बचाने का काम करता है। अब पूछते हैं आपसे xylem का टोटल फंक्शन बताइए, तो xylem क्या करता है? वाटर को ट्रांसपोर्ट करने का काम करेगा, मिनरल को ट्रांसपोर्ट करने का काम करेगा। कैसा फ्लो होता है xylem में? तो xylem में हमेशा अपवर्ड फ्लो होता है, यानी कि रूट से वाटर और मिनरल्स जो है वो स्टेम की ओर जाएंगे, स्टेम से वाटर और मिनरल रूट की ओर नहीं आएगा।
अब देखिए phloem को, इसको लिविंग टिश्यू के नाम से जाना जाता है। लिविंग टिश्यू क्यों कहते हैं? तो यह चार तरह के एलिमेंट से बना होता है, sieve tube, companion cell, phloem fibres और parenchyma. Sieve tube, companion cell, phloem fibres और पैरेन्काइमा, यह चार तरह के एलिमेंट से मिलकर के बना हुआ है। ठीक है, तो इसमें सिर्फ एक ही डेड है, phloem फाइबर, बाकी तीनों जो है वो एलाइव्स हैं, जिंदा है, इनके ऊपर लिग्निन का डिपोजिशन नहीं होता है। फंक्शन क्या है इसका? तो यह ट्रांसपोर्ट करेगा फूड को। किस तरह के फूड को? तो जो, जो लीफ में फूड बन जाते हैं फोटोसिंथेसिस के बाद, उस बने हुए फूड को वह वहां से डिफरेंट बॉडी पार्ट में, है ना, या फिर स्टोरेज ऑर्गन तक, लीफ से मान लेते हैं स्टोन स्टेम तक गया, तना में गया, तना से रूट में गया, रूट से स्टेम। अब क्या होगा कि मान लेते हैं कि खाना नहीं बन रहा है, उस कंडीशन में जो स्टोरेज एरिया है, जैसे रूट हो गया, स्टेम हो गया, तो उस स्टोरेज एरिया से ये फंक्शनिंग एरिया जहां पर फूड का रिक्वायरमेंट है वापस उसको भेजेगा। तो वहां पर xylem में जो था मूवमेंट यूनिडायरेक्शनल था, और यहाँ जो, अ, मूवमेंट है वो बाई डायरेक्शनल है। ऊपर बाई डायरेक्शनल का मतलब ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी आ सकता है, है ना, दोनों तरह के कंडीशन को ये परफॉर्म करता है। उसके बाद है इसके एक एक सेल को देखें। पहला सेल जो है वो साइव ट्यूब है। कैसा होता है? सिलेंडर के आकार का होता है, ट्यूबुलर हो सकता है, यह इलोंगेटेड होता है, पतला इसका दीवार होता है, सेल वाल होता है, एक दूसरे से इंड टू इंड जुड़े होते हैं। वो थे हॉरिजेंटली लॉन्गिट्यूडनली प्लेस्ड थे, कौन? xylem के सेल्स। और इसके सेल्स जो हैं वो पैरेलली प्लेस्ड होते हैं, पैरेलल रूप से एक दूसरे से जुड़े होते हैं। एक मान लेते हैं एक साइव ट्यूब ऐसे है तो फिर दूसरा साइव ट्यूब ऐसे होगा, तीसरा ऐसे होगा, और इसी के बीच में जो है वो कंपेनियन सेल पाए जाते हैं। ठीक है, एक दूसरे से जोड़ने के लिए, इस साइव ट्यूब को इस साइव ट्यूब से जोड़ने के लिए बीच में क्या रहता है, एक पट्टी रहती है, है ना, और उस पट्टी को कहते हैं साइव प्लेट। ठीक है, आगे है इसमें न्यूक्लियस जो होता है एब्सेंट हो जाता है, शुरुआत में रहता है, लेकिन जैसे जैसे मैच्योरिटी को गेन करता है हमारा साइव ट्यूब, वैसे वैसे न्यूक्लियस डिजेनरेट कर जाता है, साइटोप्लाज्म इसमें प्रेजेंट होता है। उसके बाद देखें कंपेनियन सेल को, है ना, बता ही दिए, साइव ट्यूब के बगल में होता है, इससे जुड़ा होता है, डेंस होता है, साइटोप्लाज्म इसका एक्टिव होता है, लार्ज और इलोंगेटेड न्यूक्लियस को ये रखता है, है ना। एक साइव ट्यूब को एक साइव ट्यूब को दूसरे साइव ट्यूब से जोड़ने के लिए साइव प्लेट है, और साइव प्लेट को जोड़ने के लिए क्या है, प्लाज्मोडेस्माटा से वो जुड़ता है। ठीक है, साथ में कंपेनियन सेल भी जो है वो इससे जुड़ा होता है, किसके द्वारा, प्लाज्मोडेस्माटा के द्वारा। उसके बाद कंपेनियन सेल सारे प्लांट सेल में नहीं पाए जाते, जैसे कि फर्न है, पाइन्स है, सब में ये एब्सेंट होते हैं, इनके बिना ही काम हो जाता है ट्रांसपोर्टेशन का। पैरेन्काइमा जैसे फंक्शन हो रहा था पीछे, पैरेन्काइमा स्टोरेज ऑर्गन है, फूड का स्टोरेज करेगा। फाइबर्स का फंक्शन क्या था, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, तो यहाँ पर भी वो क्या करेगा, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करेगा। अब ये डायग्राम देखें, टीएस ऑफ phloem है, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ phloem है। यहाँ पर सेल को देखें, ये कंपेनियन सेल है, बगल में साइव ट्यूब हो गया है ना, पैरेन्काइमा हो गया, न्यूक्लियस ऑफ पैरेन्काइमा ये दिखाई दे रहा है, ये आपका साइव प्लेट हो गया विथ पोर्स है, और ये साइव ट्यूब है, ये पोर्स के द्वारा साइव ट्यूब से ये कनेक्टेड रहेगा। इसी के बगल में कंपेनियन सेल्स है जो इसको सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करेगा। <clears throat> लगातार अपने क्लास से रिलेटेड जानकारी को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और यह जानकारी दूसरे तक पहुंचाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद। आगे।